Subscribe to our channel, press the bell icon. Good morning friends, welcome to our YouTube channel Sir Abdul Sattar Khan. We are going for the last session of one point three The Cop and the Anthem. इस वीडियो को अगर आपको पसंद आता है तो हमें हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग मोड पर है और आज हम इसे कंप्लीट करेंगे इस चैप्टर के थर्ड पार्ट को, और ये थर्ड पार्ट बहुत ही बेहतरीन है। चलिए शुरुआत करते हैं। हमने चिल्लिंग विंड यहाँ तक ही कंप्लीट किया था। In a cigar store he saw a well dressed man lighting a cigar at the swinging light. एक सिगार के स्टोर में एक आदमी खड़ा था, अच्छे कपड़े पहना हुआ था और अपना सिगार जला रहा था, और वो वहाँ पर ऐसा खड़ा था जैसे कि वो किसी रोशनी के तरफ उसका मुंह था। He had set his silk umbrella by the door on entering. और उसने उसका जो सिल्क का अम्ब्रेला था यानी जो छतरी थी उसे डोर के दरवाजे के पास रख दिया था। Soapy stepped inside, Soapy अंदर की तरफ पहुंच गया। ग्रैब the umbrella, और उसने उस छतरी को उठा लिया। And sauntered off with it slowly. और उसके बाद में क्या किया उसने, सॉन्टर्ड ऑफ यानी कि walked in a relaxed manner, उसने उसे उठा लिया और आराम से चलता हुआ बाहर आ गया। The man at the cigar light followed hastily. और जो आदमी ने सिगार जो सिगार जलाकर सिगार पी रहा था वो जल्दबाजी में उसके पीछे आया। My umbrella he said sternly. उसने शिद्दत से कहा कि ये मेरी छतरी है। Oh is it, अरे ये तुम्हारी है। स्नीयर्ड सोपी, सोपी ने तंजिया अंदाज में कहा यानी टॉन्ट मारते हुए कहा। Adding insult a petty larceny, और ऐसा लग रहा था। Sneered gave a contemptuous or mocking smile, remark or tone, larceny theft of personal property. ऐसा लग, ऐसा उसने टॉन्ट मारा जैसे वो उसकी इंसल्ट कर रहा हो। और उसकी वजह भी क्या थी कि एक छोटी सी चोरी की बात को वो समझ रहा हो कि वो उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी है। लार्सनी यानी पर्सनल प्रॉपर्टी जिसे किसी ने चुरा लिया था और वो लेकर वहाँ से निकल रहा है। Well why don't you call a policeman. अच्छा तुम्हें किसी पुलिस वाले को क्यों नहीं बुला लेते। I took it your umbrella, मैं तुम्हारा ये छतरी लेकर जा रहा हूँ। Why don't you call a cop, तुम किसी कॉप को यानी पुलिसमैन को क्यों नहीं बुलाते। वो देखो देखो बाहर खड़ा है। There stands one on the corner, उस किनारे पर कॉर्नर पर एक खड़ा हुआ है। The umbrella owner slowed his steps, जो छतरी वाला था अम्ब्रेला ओनर था उस तो वो थोड़ा सा झिझका और रुक गया वहाँ पर। सोपी did likewise, और सोपी ने भी वहाँ पर रुक गया। With a premonition that luck would again run against him.
और ऐसा लग रहा था उसे एहसास हो गया था। Premonition, a strong feeling that something is about to happen, specially something unpleasant. यानी सोपी को समझ में आ गया था कि कुछ ऐसा अनएक्सपेक्टेड चीज़ होने वाली है जो वो नहीं चाहता। The policeman eyed at the two curiously, यानी तजस्सुस से उस पुलिस वाले ने उन दोनों की तरफ देखा। Of course said the umbrella man, बिल्कुल अम्ब्रेला यानी जो छतरी वाला आदमी था उसने कहा, well you know how these mistakes occur if it's your umbrella. ये देखो ये कैसी गलतियाँ हो जाती है अगर ये तुम्हारी छतरी है। I hope you will excuse me, मुझे उम्मीद है कि आप मुझे माफ़ कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर वो माफ़ी मांग रहा है किससे, सोपी से, हालांकि सोपी ने उसके छतरी छीन लिया था। I picked it up this morning in a restaurant, if you recognise it as yours why I hope you will. अब उस आदमी ने क्या कहा, छतरी वाले ने क्या कहा कि मुझे उम्मीद है कि आप मुझे माफ़ कर दोगे, मैंने ये सुबह में रेस्टोरेंट से उठाई थी, अगर तुमने तुमने इसे पहचान लिया है तो ये तुम्हारी ही हो सकती है। Of course it's mine said Soapy savagely. Soapy ने कहा हाँ बिल्कुल बिल्कुल ये मेरी ही है। The ex umbrella man retreated, जिसके पास छतरी थी आ, वो आदमी आहिस्ता आहिस्ता पीछे खिसकने लगा। रिट्रीट होना यानी पीछे खिसकने लगा। The policeman hurried to assist a tall blonde in an opera cloak across the street in front of a street car that was approaching two blocks away. A tall blonde, blonde क्या होता है? A person with pale yellow hair. ये अखरो ब्लोंड यानी अखरोटी रंगत के जो आ, बाल होते हैं उसके लिए ये वर्ड इस्तेमाल करते हैं। तो पुलिस वाला क्या हुआ, वो ओपरा क्लॉक की तरफ दौड़ गया जो अक्रॉस the street के, वहाँ पर वो आदमी एक कार के करीब जा रहा था। Soapy walked eastward through a street damaged by improvements. Soapy मशरिक़ की तरफ चल गया, वहाँ पर कुछ जो स्ट्रीट थी, गली थी, वहाँ पर खुदाई की गई थी, उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट की जा रही थी। He hurled the umbrella angrily into an excavation. Excavation खुदाई की हुई जगह। उसने क्या किया, हर्ल्ड यानी फेंक दिया, अम्ब्रेला यानी छतरी को गुस्से में आकर एक खड्डे में। He muttered against the man who wear helmets and carry clubs. और वो बड़बड़ाया ऐसे लोगों के बारे में जो हेलमेट पहनते हैं। आमतौर पर ये बात है पुलिस वालों के लिए जो हेलमेट पहनते हैं, and carry clubs because he wanted to fall into their clutches. चूँकि वो पुलिस वालों के हत्थे चढ़ना चाहता था, पुलिस वालों के पकड़े जाना चाहता था कि वो जेल में जाकर सुकून से सो सके, उसके पास रहने के लिए घर नहीं था। They seem to regard him as a king who could do nothing wrong. और ऐसा लग रहा था कि वो आ, उसे बादशाह समझ रहे थे अभी तक के जितने वाक़यात हुए, और वो कोई गलत काम कर ही नहीं सकता।
At length Soapy reached one of the avenues to the east where the glitter and turmoil was but faint. और थोड़ी दूरी पर सोपी पहुंच गया ऐसे एवेन्यू, ऐसे बंगलों के करीब जहां जो मशरिक़ की तरफ थे और रोशन थे, ग्लिटर यानी रोशन थे, चमक रहे थे, एंड टर्मॉइल, और कुछ बंगले ऐसे भी थे जो बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब डिस्टर्बेंस में थे, यानी टूट फूट गए थे। वाज बट फेंट, और उसमें मध्यम हो गए थे, उसकी जो रंग था वो उड़ चुका था। He dragged himself toward Madison Square for the homing instinct survives even when the home is a park bench. और वो मेडिसन स्क्वायर गार्डन एक बहुत बड़ा गार्डन है न्यूयॉर्क में, वहाँ उसके तरफ मुड़ गया। और वो उसे समय उसे पता था कि वहाँ पर जो सर्वाइवर्स होते हैं, जो बेंच पर जाकर सो जाते हैं, वो वहाँ जाकर सो सकता है। But on an unusually quiet corner Soapy came to a standstill. लेकिन एक अनयूजुअल खामोश किनारे पर सोपी एकदम रुक गया। स्टैंड स्टिल यानी रुक जाना। Here was an old church, यहाँ पर एक बहुत ही पुराना चर्च था। Quaint and rambling and gabled, और वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव था, अनयूजुअल था, पुराने तरीके का था। क्वेंट यानी वो अट्रैक्टिवली अनयूजुअल और old fashion. And rambling and gabled, rambling spreading or winding irregularly in various directions, and gabled constructed with gables the triangular upper part of a wall uh, at the end of a ridged fort ridged roof. ये एक ग्रीक तर्ज तामीर है, यानी ग्रीक तरीक़े की बनावट होती है, यूनान की तरीक़े की, जिसमें ट्रायंगल बनाए जाते हैं चर्च में। आम तौर पर ऊपर का जो हिस्सा होता है, क्योंकि ऐसे इलाके जहाँ बर्फ़बारी होती है, बर्फ़ होती है, तो वहाँ बर्फ़ रुकना नहीं चाहिए, वरना अगर आप फ्लैट बनाएंगे तो बर्फ़ जमकर उस छत को गिरा सकती है। इस वास्ते वो ट्रायंगुलर शेप की छत बनाते थे। Through one violet stained window soft light glowed where no doubt the organist loitered over the keys, making sure of his mastery of the coming Shabbat anthem. अब वो वो एक ऐसी खिड़की की तरफ देखने लगा जहाँ पर से बिन फिशाई बिन फिशी शुआई यानी वायलेट कलर की जो रेज है वो विंडो से बाहर आ रही थी, चमक रही थी। ग्लो होना यानी चमक रहा होना। और उसे कोई शक नहीं था कि जो उसका ऑर्गेनिस्ट है यानी जो उसका ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज़र है, वो उसके पास एक ऐसा एंथम बना रहा था जो उसको बहुत ज़्यादा मास्टरी थी। ये शब्बात डिनर होता है, ये आम तौर पर यहूदी और ईसाई लोग जो है उनका एक रिलीजियस फंक्शन होता है, उसमें ये शब्बात एंथम गाते हैं।
For there drifted out to Soapy's ear sweet music that caught and held him transfixed against the convolutions of the iron face fence. और वहाँ पर शब्बात का जब एंथम बज रहा था तो सोपी के कानों में जब म्यूज़िक पड़ी तो वो वहीं रुक गया। और रुकने की वजह क्या थी? वो ऐसा लगता था कि उसे फिर से ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है और वो जो पुराने ज़माने में जेल में जो कॉइल्स या ट्विस्ट होती थी, फेंस होती थी, उससे जकड़ा जकड़ा जाता था, तो वह उसका उसे याद आने लगी। The moon was above full and radiant. ऊपर की तरफ जो चांद था वो पूरा था और चमकदार था, रेडिएंट चमकदार था। Vehicles and pedestrians were few. कुछ ही गाड़ियाँ जा रही थी और कुछ पैदल लोग वहाँ से गुजर रहे थे। Sparrows twittered sleepily in the eaves over a little while the scene might have been a country churchyard. और वहाँ पर जो बया है यानी स्पैरो है, चिड़िया है, वो चहचहा रही थी, यानी सोने के अंदाज में वो आखिरी आवाज़ें निकाल रही थी। और ऐसा लग रहा था कि ये जो सीन है, ये जो मंजरनामा है, ये किसी मुज़ाफ़ाती इलाके के चर्च यार्ड का है। And the anthem that the against organist played cemented Soapy to the iron fence for the for he had known it well in the days when his life contained such things as mothers and roses and ambitions and friends and immaculate thoughts and colours. अब उसे वो शब्बात डिनर के जो एंथम है, म्यूज़िक है, जो बज रहा था, तो उसे उसे याद आ गई उस आयरन फेंस की। वो बहुत पुरानी यादें उसकी जाग गई उसकी ज़िंदगी की, जब उसकी माँ ज़िंदा थी और उन फूलों की जो उसे पेश किए जाते थे, उन ख्वाहिशात की जब वो दोस्तों के साथ मिलकर देखा करता था, एम्बिशंस के बारे में एंड फ्रेंड्स के बारे में, और इमैक्युलेट थाट्स एंड कॉलर्स, और जो बहुत ही साफ़ सुथरे शुस्ता शाइस्ता ख़यालात थे ज़िंदगी के बारे में, अच्छी चीज़ों के बारे में सोचने वाली, वो तमाम उसे याद आने लगी। The conjunctions of Soapy's receptive state of mind and the influence about the old church brought a sudden and wonderful change in his soul. और ये जो रब्त था, ये जो जोड़ था सोपी की ज़िंदगी में, उसके स्टेट ऑफ माइंड को इन्फ्लुएंस कर गया, असरअंदाज हो गया। और पुराना चर्च जो था उससे जो बहुत ही बेहतरीन उसके रूहानियत में तब्दीली आ गई, उसके सोल में तब्दीली आ गई। He viewed with rising horror the pit into which he had tumbled, the degraded days, unworthy desires, dead hopes, wrecked faculties and base motives that made up his existence. अब उसका जो खौफ था, उसका जो तमाम पुरानी चीज़ें थी वो सब की सब उठकर बाहर निकल गई और वो उसके पुराने दिनों को, वो जो डिग्रेडेड डेज़ थे और अनवर्थी डिज़ायर्स यानी बेकार की जो ख्वाहिशात थी और बेउम्मीद से जो उम्मीदें उसकी मर चुकी थी, तो वो सब के सब उसके सामने आ गए और उसके एग्जिस्टेंस को झंझोड़ने लगी। उसे याद आने लगा कि उसने अपनी ज़िंदगी में क्या किया। And also is in a moment his heart respond responded thrillingly to this strange mood. A strong impulse moved into him to battle with his desperate fate. अब अचानक क्या हुआ कि एक थ्रिल उसके दिल में है तो एक अचानक सी थ्रिल आ गई और उसका मूड जो है वो अजीब सा हो गया और उसकी ख्वाहिशात बहुत ही जो मांद पड़ गई थी, अचानक से औध कराई और उसने सोच लिया कि उसे लड़ना है इस ज़िंदगी से और हकीकत से उसे दू-बदू होना है। He would pull himself out of the mire and would make a man of himself again. He would conquer the evil that had enslaved him. अब वो mire here a complicated or unpleasant situation from which it is difficult to free oneself. एक ऐसी हालत थी जब वो जेल जाना चाहता था, लेकिन उससे उसने अपने आप को बाहर निकालने की तैयारी कर ली और वो अपने एविल पर कंकर करना चाहता था जिसने उसे ग़ुलाम बना लिया था। एविल क्या रहता है ये? एविल यानी उसका जो दुश्मन होता है, शैतानी हालत होती है, उससे वो अपने आप को बचाना चाह रहा था। There was a time he was young, yet he would resurrect his old eager ambitions and pursue them without faltering. अब क्या हो गया कि उसको वो तमाम चीज़ें याद आ गई। अब वो तो जवान था और उसे वो अपने आप को, अपनी ज़िंदगी को रिजरेक्ट कर सकता था, रिस्टोर कर सकता था और वो उसके जो ओल्ड ईगर एम्बिशंस थे उसे पूरा कर सकता था। And pursue them without faltering, और बग़ैर हिम्मत खोए वो उन तमाम चीज़ों को हासिल कर सकता था। परसू यानी हासिल करना। Those solemn but sweet organ notes had set up a revolution in him. अब वो जो नोट थे बहुत ही मीठे मीठे ख़यालात थे, इसने उसके दिल व दिमाग में एक इनकलाब ला लिया। Tomorrow he would go into the roaring downtown district and find work. और उसने तय कर लिया कि वो दूसरे दिन सुबह में जाएगा डाउनटाउन के जो डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ पर उसे काम ढूंढने के लिए। A fur importer had once offered him a place as driver, यानी फ़र बेचने वाला एक आदमी ने उसे नौकरी की पेशकश की थी कि वो उसे ड्राइवर की नौकरी दे सकता है। He would be somebody in the world, he would. और उसने सोचा कि मैं मेरी भी तो कोई हैसियत है इस दुनिया में और मैं भी कुछ बन सकता हूँ। Soapy felt a hand laid on arm. Soapy ये सोच ही रहा था कि अचानक एक हाथ उसके कंधे पर आ गया। He looked quickly around into the impassive face of a policeman. और उसने पलट कर देखा कि पीछे एक पुलिसमैन खड़ा था।
What are you doing here asked the officer. तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ऑफिसर ने कहा। Nothing said Soapy. Soapy ने कहा कुछ भी नहीं। Then come along said the policeman. Policeman ने कहा ठीक है मेरे साथ आओ। Three months on the island said the magistrate in the police court the next morning. और तीन महीने की जेल उसे हो गई। मजिस्ट्रेट ने उसे सुनाया और पुलिस कोर्ट ने उसे दूसरी सुबह भेज दिया। अब देखिए इतनी देर से वो ख्वाहिश कर रहा था जेल जाने की, तो उसे जेल जाने के लिए कोई लेकर नहीं जा रहा था। जब उसका दिमाग सेटल हो गया कि अब वो अपनी ज़िंदगी में कुछ करेगा, अचानक पुलिसमैन ने उसे पकड़ लिया और उसे जेल जाना पड़ा। अगले वीडियो में एक्टिविटीज़ के साथ हाजिर होंगे, तब तक के लिए गुड बाय।